Subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
अगर टू फ्रंट वॉर छिड़ गई Pakistan के साथ और चाइना के साथ। अच्छा अच्छा, ये हो, ये नहीं होना चाहिए, इसको किसी तरह से इसको रोकें, इसको रोकें। कि आर्मी चीफ ने ये कहा है कि जनाब ने कि Indian army deploys K nine Vajra regiment, पूरी रेजिमेंट को उन्होंने वहाँ पर पोस्ट कर दिया है। और उसके बाद जो है वो टाइम्स ऑफ India, मैं इसलिए कोट कर रहा हूँ कि उनके वो कह रहे हैं कि चाइना ने चूँकि डिप्लॉय कर दी है considerable numbers all across eastern Ladakh में, तो इसलिए जो है वो फिर टाइम्स नाउ न्यूज़ जो छठी स्लाइड है हमारी, वो ये कह रही है कि इंडियन आर्मी जो है वो के नाइन वज्रा इन लद्दाख, और आर्मी चीफ जो है नरवानी जो हैं वो कह रहे हैं कि we have added an entire regiment. अच्छा, अब यहाँ पर अब मामला हो रहा है ये ख़राब, ठीक है। ये जो वज्रा नाइन है इनका, नहीं नहीं मुज़ाकरात तो होने अभी अगले हफ्ते, अगले हफ्ते उम्मीद है, लेकिन वो उसको वो बेकार हो जाएंगे क्योंकि India ने उससे पहले वो कह रहे हैं कि हम ये के नाइन वज्रा जो है ये मेड इन India ये वेपन वेपन है, गन है, और ये इनका कहना ये है कि 50 किलोमीटर तक ये निशाना बनाती है और साउथ कोरिया की जो है वो टेक्नोलॉजी India में आके बनी है।
और डॉक्टर साहब जो मुज़ाकरात हो रहे थे अगले हफ्ते हैं।
लेकिन अल्लाह ना करे कि ये मामला हो, अल्लाह अल्लाह ना करे कि मामला हो।
बिल्कुल, खुदा ना खास्ता।
उसकी वजह ये है, उसकी वजह ये है कि जो चाइना ने जो है चाइना की प्रेजेंस वहाँ पे India ने खुद क्लेम किया कि जी उत्तराखंड के इलाके में चाइना के लोग आए हैं।
हम्म।
चाइना ये कहता ही नहीं कि हम इनके इलाके में, चाइना कहती है हमारी टेरिटरी है, ये हमारा इलाका है, ठीक है ना, मतलब वो उसको इनका इलाका नहीं कहते।
जी।
और मैं आपको एक इतनी अजीब सी बात बताऊं कि पिछले साल जब ये हुआ था वाकया, तो जब इनकी ये हुआ था, यानी मई के अंदर वाकया हुआ था और 20 जून को वहाँ पे, तो 19 जून को अगर हमारे पास वो Modi साहब ने स्पीच की थी टीवी पे आके, और उनका फिर उसके बाद जो है उन्होंने ट्वीट किया था और उन्होंने कहा था कि एक ज़रा सी ज़मीन, ये देखें लद, ये ये उन्नीस उन्नीस जून 2020 तारीख को वहाँ पर 20 लोग मारे गए थे India के। उससे एक दिन पहले क्या कहते हैं, Ladakh 20 martyred but those who have locked up to mother India they will bravery. नहीं, एक और स्लाइड, एक स्लाइड ये हमने गलत लगा दी, 19 की जो स्लाइड थी ना, टुडे वी हैव, हाँ ये एक दिन पहले, एक दिन पहले देखें ये क्या स्लाइड थी, यानी दोनों स्लाइडों के दरमियान में आप देखें, today we have this capability no one can see even one inch of our land by lifting our eyes, और today India armies are also capable of moving in different sector simultaneously.
हम्म।
अच्छा, ये तो हो गई ना, यहाँ तक बात हो गई। अच्छा, अब उसके बाद जो है वो न्यूज़ वीक 20 तारीख, अब आप वहां से आ जाएं छोड़ के और अब आगे आ जाएं कोई 6 7 8 महीने बाद के क्या हालात हैं कि न्यूज़ वीक लिख रहा है China expands military at India border as Modi accused of surrendering land. ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो है वो, अ, नेशनल हेरल्ड क्या कह रहा है, ये अभी का, ये अभी आज का, Outcome of Modi's visit to US proves that his government has no intention to preserve India's strategic autonomy.
जी।
अच्छा, मतलब, मतलब ये वहां पर अब जो है लोग बोलना शुरू हो गए हैं कि ये तो कुछ है ही नहीं। फिर उन्होंने Pakistan पे एक इल्जाम लगा दिया, एक Pakistan पे बड़ा संगीन इल्जाम लगाया है, और चूंकि यहां से अभी तक उसका डिनायल नहीं हुआ, लेकिन मैं उस इल्जाम को India को ही कोट कर, वो उन्होंने अजीब इल्जाम लगाया है।
अच्छा।
टू फ्रंट वॉर में तो ये था कि वो कहते थे कि चाइना के साथ और Pakistan के साथ हमारी जंग होगी तो हम चाइना के साथ इसको डिप्लोमेटिकली हल करेंगे, Pakistan को थ्रेटन करेंगे, यानी Pakistan पे हम ऑफेंसिव अंदाज में जा सकते हैं, वहां पर हम जो है ऑफेंसिव नहीं जा सकते।
Pakistan के साथ,
और उसकी चाइना सवाल ही पैदा नहीं होता।
चाइना पे।
वो देखें उनका जो, उनके जो गेम प्लान है खासतौर पर डेस्पांग, इनका असल में जो, जो वॉर गेम्स है ना, जितना थोड़ा सा समझने की कोशिश अगर मैं करता हूँ उसको, तो मुझे ये लगता है कि वो ये इनके जहन में है कि कहाँ पर वो कौन सी जगह है जहाँ पे चाइना और Pakistan की फौज मिल सकती है।
हम्म।
अब वो काराकोरम मतलब डेस्पांग का इलाका है, ज़्यादा जहन में आता है कि वहाँ पर जो है वो एक तरफ अक्साई चीन है, चाइना है, एक तरफ सियाचिन है, Pakistan है, तो वो डेस्पांग के ऊपर जो है वो ये दोनों फौजों का आपस में, यानी उधर से चाइना हो इधर से Pakistan हो, इनके ये जहन में है।
हम्म।
लेकिन इशू ये है कि, अ, उसके बाद फिर सियाचिन, अ, जो है वो, अ, वहाँ से फौजें उधर वापस होती हैं तो Pakistan कैप्चर करेगा, मतलब, मतलब वॉर प्लानिंग्स हैं, Pakistan जो है वो दोबारा ले लेगा पूरा सियाचिन। और उसके बाद जो है वो मतलब ये मुख्तलिफ गेम प्लान्स इस वक्त लेकिन वहाँ हो रहे हैं। मैं आपको सिर्फ ये Pakistan में यहाँ तो सन्नाटा खामोशी छाई हुई है ना यहाँ से, लेकिन एक वॉर ड्रम्स की आवाज़ें कहीं आ रही हैं इस पूरे खित्ते के अंदर। अच्छा, और वो ये अपनी जो मूव कर रहे हैं फौजें वहाँ पे, आज उन्होंने एक और इल्ज़ाम India के मीडिया ने लगाया।
हम्म।
वो ये पहले तो कहते थे ना वो यहाँ से यहाँ बैठे हुए हैं, ये चाइना और Pakistan जो है ये ऐसे आके हमें ये टू फ्रंट हुआ। अब वो कह रहे हैं कि चाइना, चाइना में Pakistan के ऑफिसर्स ही बैठे हुए हैं, चाइनीज नहीं पाकिस्तानी बैठे हुए हैं वहां पर, वही प्लान कर रहे हैं सारा।
हम्म।
अजीब इन्होंने एक बात कर दी है। और मैं, और, और इतनी वो अजीब सी बात है कि ये, अ, इनका न्यूज़ 18 कह रहा है कि Pakistani army officers are posted in China army western and southern theatre commands. Intel reports ये कह रही हैं उनकी, म-, मतलब मैं इसको पढ़ के इसलिए कंफ्यूज हूं कि जो सदर्न कमांड है, मतलब वेस्टर्न कमांड में तो Pakistan यहाँ पे, अ, चाइना का ये पूरा हमारा जो इलाका सी पैक और ये सारा काराकोरम और ये सारा, मतलब उनका सदर्न कमांड तो उधर कहीं समंदरों की तरफ है चाइना की आर्मी का, मतलब वहां पर पाकिस्तानी, मतलब इन्होंने अजीब सी, और वो कहने 10 लोग हैं, इनकी इंटेल रिपोर्ट्स क्या है कि 10 लोग चाइना में पता नहीं सैकड़ों हजारों की तादाद में उनकी इंटेलिजेंस चाइना की काम है, तो उनमें Pakistan के दस लोग बैठे हुए हैं और दस लोग Pakistan के।
हम्म।
एक अजीब सी इन्होंने अजीब सा एक लगाया। मैं इसको डिस्कस नहीं करना चाह रहा था कि फिर मैंने कहा कि ये थोड़ा सा मजाक भी कर लिया जाए। ये अजीब अजीब सी अजीब बात है।
फनी है।
अच्छा, तो एक तो ये इशू है। दूसरा ये कि चूंकि आज उन्होंने कहा है खुद उनके आर्मी चीफ ने, अच्छा आर्मी चीफ ने दौरा किया वहाँ पे, वो गए हैं वहाँ इस पूरे इलाके में जहाँ पर अगले हफ्ते तेरहवां राउंड होना है डायलॉग्स का।
हम्म।
लेकिन उसमें इशू ये है कि मतलब मिसाल के तौर पे अब जैसे अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो, लेकिन ये है कि उसमें जो नंबर्स हैं वो इनके अड़तीस डिवीजन्स हैं जो चाइना की तरफ से और बाकी अमेरिका की तरफ से डिटेल्स आ रही हैं। 1.2 मिलियन स्ट्रॉन्ग आर्मी है, चौदह कोर्स हैं और चालीस फ़ीसद जो हैं वो चाइना बॉर्डर पे हैं, Pakistan बॉर्डर चालीस फ़ीसद जो हैं वो यहाँ पे लगी हुई हैं। अच्छा, अब मसला ये है कि इनको वही कहते हैं कि जो है वो हमें बहत्तर डिवीज़न चाहिए, ठीक है, बहत्तर डिवीज़न होनी चाहिए लॉस्ट टेरिटरी को लाने के लिए, ये अगर वापस लेना चाहें, ठीक है, चौवन डिवीजन्स या बहत्तर डिवीजन्स लानी चाहिए।
हम्म।
चौवन और बहत्तर दो फिगर्स आ रही हैं, हैं इस वक्त अड़तीस आर्मी के, यानी जो जो ज़मीनी फ़ौज है। एयरफोर्स में वो कह रहे हैं कि कोई किसी किस्म का कोई कंपैरिजन नहीं है। और उसमें जो अमेरिका के और ख़ुद India के भी यकीनन वो इसको इस पर ज़्यादा अल्लाह ना करे कभी कोई ऐसा ऐसी सूरत हाल आए, लेकिन वो कहते हैं कि पहली स्ट्राइक अगर होगी तो पहली ही स्ट्राइक में जो है वो वो जगह जो कि जहाँ पे कंट्रोल कमांड है और जहाँ पर स्टॉक्स हैं फ्यूल के, उनको हिट किया जाएगा, वो हिट हो जाएंगे पहली ही स्ट्राइक में।
हम्म।
और पहली स्ट्राइक में यानी कि जो एयरफोर्स है, चाइना की एयरफोर्स, और अगर टू फ्रंट वॉर छिड़ गई Pakistan के साथ और चाइना के साथ, अच्छा अच्छा ये ये नहीं होना चाहिए, इसको किसी तरह से इसको रोकें, इसको रोकें।